Hello everyone. Okay, so welcome guys to the YouTube channel of SEEKHSHA. So guys, आज agriculture Static का एक और टॉपिक करेंगे, FSSAI की कुछ स्पेसिफिकेशंस को यहाँ पर हम करेंगे जो पोस्ट हार्वेस्ट प्रोडक्ट्स के लिए है, बेसिकली फ्रूट्स के केस में जो आपके वेरियस फ्रूट से डिराइव पोस्ट हार्वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं like jams and squash and all. तो उसके अंदर कुछ स्पेसिफिकेशंस हैं which are there जो FSSAI आपको देता है। FSSAI की फुल फॉर्म तो आप सबको पता ही होगी, food safety and standards authority of India. और इस स्पेसिफिकेशंस को आपको जो भी कंपनीज मैन्युफैक्चर कर रही हैं उनको फुलफिल करना होता है। इनके अंदर से कई बार सवाल भी पूछ लिए जाते हैं, तो उसको आज हम कवर करेंगे इन अ क्विक वीडियो। और इन प्रोडक्ट्स के बारे में भी मैं आपको थोड़ा बहुत बता दूंगा, जैसे जैम होता है, स्क्वैश होता है, ठीक है, तो किस जो जो उनके अंदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे वो हम सारे उसके अंदर देख लेंगे। 2000 plus non video course agriculture का, इसके बारे में आप ऑलरेडी जानते हो, नहीं जानते हो तो बता देता हूँ कि अगर आप agriculture के लिए किसी भी एग्जाम को दे रहे हो जहाँ पर आपके एग्जाम में agriculture इंपॉर्टेंट है, चाहे NABARD Grade A है, nabard ग्रेड बी है, FCI का पेपर है, IBPS AFO का पेपर है, तो हर के अंदर आपको ये कोर्स जो है यूजफुल रहेगा। और 2000 प्लस के बाद अब हम 3000 प्लस और 4000 प्लस के रास्ते पर हैं, तो जो 2000 प्लस वाला परचेज कर लेगा उसको 3000 प्लस उसी वही अपडेट होता जाएगा, ठीक है, उसमें और ज़्यादा क्वेश्चंस ऐड होते जाएंगे। तो अभी काफ़ी लो प्राइस है इसका, 50% ऑफ भी चल रहा है, हैप्पी 50 कोड यूज़ करके तो एक्सप्लोर कर सकते हो। तो let us come to the products one by one. सबसे पहले जैम की बात करते हैं। तो जैम आप जानते हो फ्रूट पल्प को बॉईल करने से बेसिकली इसको बनाया जाता है। इसके अंदर अच्छा खासा शुगर का अमाउंट भी होता है, ठीक है, और थिक होता है। जैम तो सबने खाया है, थिक होता है, ऑलराइट। थिकनेस इसलिए होती है ताकि जो फ्रूट टिश्यूज हैं उसको पोजीशन में होल्ड करके रख सके। अब जो जैम है इसके अंदर FSSAI क्या बोलता है कि फ्रूट पल्प कम से कम 45% होना चाहिए, इससे नीचे नहीं जाना चाहिए, ठीक है, फ्रूट पल्प 45% है। टोटल सॉल्यूबल सॉलिड्स जो हैं they should be 65%। Citric acid 5 ग्राम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और प्रिजर्वेटिव जो है वो 40 ppm से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। SO2 को एज अ प्रिजर्वेटिव इसके अंदर यूज़ किया जाता है। कई बार वो आपसे क्वेश्चन में इस तरीके से भी पूछ लेता है कि जैम में क्या प्रिजर्वेटिव यूज़ किया जाता है प्रिजर्वेशन पर्पस के लिए, उसकी लाइफ के लिए, तो आप सीधा आंसर कर सकते हो SO2, ठीक है जी। अब इसके अंदर देखो मेनली जो आपके फ्रूट्स यूज किए जाते हैं, एप्पल हो गया, पेयर हो गया, चीकू, पीच, पपाया, करौंदा, carrot, plum, strawberry, raspberry, mango, tomato, grapes, muskmelon, इनको मेनली यूज किया जाता है जैम्स बनाने के लिए, ठीक है। And it can be prepared from one kind. आप सिंगल फ्रूट का भी जैम प्रिपेयर कर सकते हो जैसे मैंगो आता है, और आप इसमें मल्टीपल फ्रूट्स को भी यूज कर सकते हो जैसे आपका मिक्स फ्रूट जैम होता है। लेकिन फ्रूट पल्प 45% से कम नहीं होना चाहिए। स्पेसिफिकेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में डायरेक्टली पूछी जाती हैं।
जेली के ऊपर आ जाओ। जेली बेटा बेसिकली आपका सेमी सॉलिड प्रोडक्ट होता है। जेली भी आपने बचपन में ज़रूर खाई होगी, अभी भी क्या पता कुछ लोग खाते हो, ठीक है। और इसके अंदर बेसिकली होता क्या है, इसके अंदर आप सबसे पहले तो बॉईल करते हो, ठीक है। Boiling a clear strained solution of pectin containing fruit extract. Fruit का जो एक्सट्रैक्ट है उसके अंदर जो पेक्टिन वाले फ्रूट्स हैं उसको बेसिकली यूज किया जाता है जेली बनाने के लिए। जो नॉन पेक्टिन कंटेनिंग फ्रूट्स है ना उनसे जेली नहीं बनता है, ठीक है। उसमें फिर आपको आर्टिफिशियली पेक्टिन ऐड करना पड़ेगा। और जेली बनाने के लिए उसके अंदर पल्प नहीं होना चाहिए। जो आप फ्रूट एक्सट्रैक्ट ले रहे हो that is that should be free of pulp, and उसके अंदर आप शुगर एंड एसिड वगैरह जो है वो ऐड करेंगे। जो परफेक्ट जेली होती है वो ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, अच्छे से सेट होनी चाहिए, ठीक है। बहुत ज़्यादा स्टिफ भी नहीं होनी चाहिए, लेकिन अच्छी सेटिंग उसकी होनी चाहिए। एंड उसके अंदर ओरिजिनल जो फ्लेवर है फ्रूट का वो आना चाहिए। Guava, sour apple, plum, karonda, wood apple, loquat, papaya, gooseberry, इनको जनरली यूज किया जाता है जेली बनाने के लिए। एप्रिकॉट, पाइनएप्पल, स्ट्रॉबेरी, रेसबेरी, इनको आप यूज जनरली नहीं कर सकते हो क्योंकि इनके अंदर पेक्टिन नहीं होता। लेकिन हाँ, आर्टिफिशियली अगर आप पेक्टिन पाउडर इसके अंदर ऐड कर दोगे तो जाकर के आप इसकी जेली बना सकते हो, क्योंकि इन रियल इसके अंदर जो पेक्टिन कंटेंट है वो काफी लो होता है। तो अपने को पेक्टिन चाहिए जेली बनाने के लिए, ठीक है। जेली का जो स्पेसिफिकेशन है जैम जैसा ही है, fruit pulp 45%, TSS 65%, citric acid 2%, 2 ग्राम से ज्यादा नहीं होना चाहिए, और प्रिजर्वेटिव 40 ppm ऑफ SO2 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ये याद करेंगे, ठीक है। ये देखो कुछ चीजें ऐसी हैं मैं पेपर के अंदर बार बार बोलता हूँ कि अल्टीमेटली बच्चे कहते हैं कि सर याद नहीं हो रहा, तो ये एक बार में याद नहीं होगा। जब हम स्कूल जाना शुरू करते थे ना, अभी तो हमें बड़ा आसान लगता है, जब हम स्कूल जाना शुरू करते थे तो हमें सिखाते थे two into one two, two into two four, two into three six, अपने को वो भी याद नहीं होता था। आपकी पूरी एक क्लास, पूरा एक साल लगता था आपको 10 तक टेबल याद कराने के लिए, 10 का टेबल तक याद कराना वो पूरा आपका सिलेबस होता था एक साल का मैथ्स का। तो वहां से अब आपको लगेगा कि सर वो तो तब हम बच्चे थे, वो उस लेवल के हिसाब से आपकी लर्निंग थी, उस एज के हिसाब से, अब ये इस एज के हिसाब से लर्निंग है। तो learning is something which is not done in a day. अगर एक दिन में लर्निंग होती होती तो फिर तो सरकार कहती चलो यार एक एक दिन पढ़ाना सबको, सबको पढ़ा के लिटरेट बना देते हैं, भारत में इलिटरेसी खत्म हो जाएगी। ऐसा नहीं होता, टाइम लगता है चीज़ों को याद होने में और इनको भी याद होने में टाइम लगेगा। और देखो पीडीएफ तो मैं आपको टेलीग्राम पे देने के लिए बात बोलता हूँ, ठीक है, कई बार मैं पीडीएफ देने में डिले भी बड़ा हो जाता है क्योंकि मेरे एंड पे आलस में, मेरा ऐसा कोई बहुत बड़ा मेरे पास स्टाफ तो है नहीं, सब कुछ मुझे खुद करना है, I am the one man army, ठीक है, अभी seekhsha का वन मैन आर्मी मैं हूँ, ऑल राइट।
मेरे पास कोई स्टाफ नहीं है, तो अल्टीमेटली मेरे को सब कुछ करना है। अब ऐसा नहीं है कि पीडीएफ मेरे को कुछ अलग से बहुत उसमें मेहनत करना पड़ता है, मैं पीडीएफ शेयर करने में मानता ही नहीं हूँ। पहली बात तो I do not believe in giving PDF to you, वो देना पड़ता है, नहीं तो यूट्यूब के ऊपर बच्चे कहेंगे कि सर पीडीएफ भी नहीं दे रहा ये, तो इसका चैनल हम बिल्कुल नहीं देखेंगे, है ना। तो पीडीएफ देने में मेरा तो विश्वास ही नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली पीडीएफ आप डाउनलोड करके रख लेते हो, आपको हो जाता है हाँ चलो पेपर के टाइम पे पढ़ेंगे। और जैसे कि मैं बोलता हूँ ना कि पेपर तक तो पीडीएफ ऐसे पूरे का पूरा गठ बन जाता है और समझ नहीं आता इनमें से पढ़ने वाला पीडीएफ कौन सा है और छोड़ने वाला पीडीएफ कौन सा है। तो सबसे बड़ा पीडीएफ का प्रॉब्लम ही है। लेकिन जब आप अपने खुद से नोट्स बनाओगे, अपने हाथ से लिखोगे, आपके चीजें दिमाग में थोड़ी सी स्टिक भी होंगी। जब आप लिखते हो तब आपके माइंड उसको बेटर ग्रास्प करेगा और आपके नोट्स भी जो है वो कंपाइल्ड वे में शॉर्ट नोट्स बनेंगे, ठीक है। अभी तो आप इधर उधर से सब जगह से पीडीएफ डाउनलोड करते रहते हो, हर पीडीएफ के अंदर सेम से पॉइंट्स हैं, एंड अल्टीमेटली फिर पेपर के टाइम पे, पेपर से एक महीना पहले तो वो सारी पीडीएफ पढ़ ही नहीं सकते ना, ह्यूमन माइंड के लिए पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट आ जाता है आपका बेटा मैर्मलेड। ये भी एक तरह का फ्रूट जेली होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है basically, slices of the fruits और its peel are suspended. Slices of the fruit और पील आर सस्पेंडेड का क्या मतलब है कि इसके अंदर आपको पल्प आएगा। जैसे जेली में तो हमने पल्प बिल्कुल पूरे तरीके से निकाल दिया था ना, इसके अंदर हम आपको पल्प देंगे, ठीक है। The term is generally use for products made from citrus fruits like oranges and lemon. Market के अंदर एक प्रोडक्ट आता है, जब कभी आपने पिया होगा मिनट मेड, जिन लोगों ने पिया है उनको शायद आइडिया लग गया होगा, लग गया होगा। उसमें क्या होता है, वो जूस होता है ना, ऑरेंज जूस होता है, लेकिन ऑरेंज जूस के अंदर जो पल्प होता है सस्पेंडेड, एक तो होती है आपकी फ्रूटी। फ्रूटी क्या होता है, फ्रूटी के अंदर आपको कोई पल्प नहीं मिलता, ठीक है, वो सिर्फ और सिर्फ जूस होता है, ठीक है। लेकिन मिनट मेड के अंदर आपको पल्प मिलता है, तो वो क्या है, वो मैर्मलेड का एग्जाम्पल है, क्योंकि उसके अंदर आपका जो पल्प है वो सस्पेंडेड फॉर्म में आपको मिलेगा, ठीक है। अब इसमें जेली मैर्मलेड और जैम मैर्मलेड दो आ जाते हैं। Fruit pulp 45%, TSS 65, citric acid 2 gram, preservative SO2 use कर सकते हो 40 ppm, ठीक है। एंड श्रेड्स इसके अंदर यूज किए जाते हैं। फिर आ जाता है आपका प्रिजर्व। प्रिजर्व बेसिकली क्या होता है, जिसके जैसे आपका एक पाइनएप्पल प्रिजर्व आता है, जो मेनली पाइनएप्पल रायता, अगर कभी शादियों वगैरह में खाया है तो पाइनएप्पल रायता जो बनता है वो पाइनएप्पल प्रिजर्व का बनता है। इसके अंदर क्या होता है, ये कैंड प्रोडक्ट होता है, ठीक है। तो वो क्या होता है, कैन के अंदर पाइनएप्पल के स्लाइसेस को प्रिजर्व करके रखना है, मैच्योर जो पाइनएप्पल है, पका हुआ पाइनएप्पल जो है। अब इसके लिए प्रिजर्वेशन के लिए क्या किया जाता है, इसको टीन के डब्बे में जहां पर हैवी शुगर सिरप है, ठीक है, अगर आप कभी वो खोलोगे ना, जो पाइनएप्पल का डब्बा होता है, तो वो उसके अंदर काफी सारा लिक्विड होता है, वो क्या है, वो शुगर सिरप है, ठीक है। एंड उसको एज अ प्रिजर्व इसके अंदर यूज किया जाता है। इसके अंदर आंवला, बेल, apple, pear, mango, cherry, करौंदा, स्ट्रॉबेरी, पाइनएप्पल, पपाया एटेक्स्ट्रा इनको यूज किया जाता है प्रिजर्व बनाने के लिए। इसमें फ्रूट पल्प कम से कम 55%, TSS 70% and citric acid 1 से 1.5% का रहेगा।
कैंडी के ऊपर आ जाओ। कैंडी, वेरियस कैंडीज जो आपकी मिलती हैं मार्केट के अंदर, होल फ्रूट या वेजिटेबल या उसके पीसीस को यूज कर सकते हो, ठीक है। और इसके ऊपर केन शुगर या ग्लूकोज सिरप को यूज किया जाता है, ठीक है जी। And subsequently drained free of syrup and dried. पहले क्या किया जाएगा, जो फ्रूट है वेजिटेबल है उसको फुल में या पीस करके शुगर ग्लूकोज सिरप या केन शुगर के अंदर उसको डाला जाएगा, रखा जाएगा और फिर उसके सिरप को ड्रेन किया जाएगा, उसको पूरा निकाल दिया जाएगा, ठीक है। इसको कैंडिड फ्रूट या वेजिटेबल भी हम बेसिकली बोलते हैं। एंड मोस्ट सूटेबल फ्रूट जो होते हैं कैंडिंग के लिए आंवला, करौंदा, pineapple, cherry, papaya, apple, peach, peel of orange, lemon, grapefruit, citron, ginger होता है। मैं आपको एक रिकमेंड करूं एज ए टीचर, आप स्टूडेंट्स हो और आपकी डाइट जो है वो अच्छी होनी चाहिए, है ना, और डाइट अपनी अच्छी है नहीं, स्पेशली जो लोग मेट्रोज में शहरों में रहते हैं, बर्गर पिज़्ज़ा और ये सब हम खाते हैं। मैं भी बहुत खाता हूँ, मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि मैं बड़ा महान हूँ, मैं भी बहुत खाता हूँ और मुझे डांट भी पड़ती है उसके लिए घर पे। बट मैंने अभी ये डिसाइड किया था पर्सनल लेवल के ऊपर, आपको भी रिकमेंड करता हूँ कि मैं आंवला खाना शुरू करूंगा। और आंवला दो तीन तरीके से आता है, एक तो उसका जिसको हम बोलते हैं मुरब्बा, ठीक है, मुरब्बा वो बेसिकली आपका एक टाइप का प्रिजर्व होता है, शुगर ही उसके अंदर वो डाल करके बनाते हैं, ठीक है। एक आंवला जो आप जो सब्जी मंडी से खरीद करके आप उसके स्लाइसेस करके, तो ये दो चीज़ें जनरली बच्चे खा नहीं पाते हैं। एक ना आंवला की कैंडी आती है, जो ये हम कैंडी की बात कर रहे हैं ना, इस ये कैंडी आती है और ये आपको किसी भी करियाने की दुकान के ऊपर मिल जाएगी। बेसिकली उसको इसी तरीके से प्रिपेयर किया जाता है। ये आप खाना शुरू कर दो, मैं आपको रिकमेंड करता हूँ। सस्ता भी होता है, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं होता। और दूसरी चीज़ ये आपकी हेल्थ के लिए, आपके ब्रेन के लिए, आपके बालों के लिए, पढ़ने वाले बच्चों के सबसे पहले बाल ही उड़ने शुरू होते हैं, बहुत अच्छा होता है, ठीक है। उसके बाद जो आपका ये फ्रूट होता है जो प्रिपेयर किया गया है, इसके ऊपर एक ट्रांसपेरेंट कोटिंग ऑफ शुगर लगाई जाती है, जिसकी वजह से इसके ऊपर ग्लॉसी अपीयरेंस आता है, जिसको हम ग्लेजिंग बोलते हैं। क्या होता है बेसिकली, जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा है ना, ये शाइनी सा दिख रहा है आपको, तो ये शाइनी कैसे होता है, क्योंकि उसके ऊपर एक शुगर की कोटिंग लगाई जाएगी जो इसको ये शाइनी लुक देता है, और इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, ग्लेजिंग बोलते हैं, ठीक है। ये जितने भी अभी मैं आपको ये थ्योरी करा रहा हूँ ना, इससे रिलेटेड जितने भी पॉसिबल क्वेश्चंस बनते हैं वो mcq कोर्स के अंदर मैंने डाले हुए हैं, वो एमसीक्यूज बना रखे हैं उसके हमने। स्क्वैश के ऊपर आ जाओ। स्क्वैश बेसिकली क्या होता है, स्क्वैश क्या होता है, इसके अंदर जैसे आप रसना एग्जाम्पल, जैसे आप आते हैं ना, रसना आता है, हमारे टाइम पे तो रसना आता था, आजकल पता नहीं क्या आता है। तो बेसिकली मैंगो, ऑरेंज, पाइनएप्पल वगैरह को यूज किया जाता है, लेमन, बेल, पपाया भी यूज किए जाते हैं। और इसके अंदर बेसिकली बेटा जो है पोटेशियम मेटा बाइसल्फाइट का यूज किया जाता है, ओके, एज अ प्रिजर्वेटिव। अगर आप लेमन, बेल, पपाया वगैरह से बना रहे हो, अगर आप जामुन, passion fruit, peach, plum, raspberry, strawberry, grapefruit वगैरह यूज कर रहे हो तो सोडियम बेंजोएट को एज अ प्रिजर्वेटिव यूज करोगे। तो स्क्वैश में बेसिकली होता क्या है, स्क्वैश एक होती है चीज स्क्वैश और एक होती है रेडी टू सर्व।
जैसे आपकी फ्रूटी, ठीक है, अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगा रेडी टू सर्व की स्पेसिफिकेशन भी। स्क्वैश में क्या होता है, जैसे आपका Rooh Afza, it is a type of a squash. Rooh Afza में क्या करते हो आप, पूरा गिलास भर के रूह अफ़ज़ा थोड़ी पीते हो, या जब हम रसना बनाते थे तो ऐसा थोड़ी था कि पूरा गिलास, उसमें क्या होता था कि हम स्क्वैश का थोड़ा सा पार्ट डालेंगे, फॉर एग्जाम्पल 2 स्पून 3 स्पून हम स्क्वैश के डालेंगे और बाकी उसके अंदर पानी ऐड करेंगे एंड then उसको मिक्स करके पीते थे। तो वो जनरली स्क्वैश होता है, जैसे रूह अफ़ज़ा के साथ होता है। रेडी टू सर्व क्या होता है, जैसे आपकी फ्रूटी, उसमें क्या है, वो आपने उसके अंदर कुछ भी डाइल्यूशन नहीं करना है, कोई पानी वानी नहीं ऐड करना है, सीधा स्ट्रॉ लगाओगे और पीना शुरू कर दोगे। स्क्वैश के अंदर जूस कंटेंट 25% कम से कम, एसिडिटी 1%, TSS 45%, प्रिजर्वेटिव 350 ppm SO2 use कर सकते हो या 600 ppm of benzoic acid use कर सकते हो। उसके बाद आ जाओ जी कॉर्डियल। कॉर्डियल क्या होता है, sparkling clear sweetened fruit juice होता है, इसमें से आपने पल्प और जो भी इंसॉल्यूबल सब्सटेंसेस हैं वो कंप्लीटली इसमें से आप रिमूव कर दोगे। वाइन्स के साथ ब्लेंड करने के लिए इसको ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। लाइम और लेमन को मोस्ट सूटेबल कंसीडर किया जाता है कॉर्डियल प्रिपेयर करने के लिए। 25% जूस कंटेंट, 1.5% एसिडिटी, 30% टीएसएस और 350 ppm SO2 इसके अंदर रहेगा। रेडी टू सर्व मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। रेडी टू ड्रिंक होता है ये, खोला और पी लिया, ठीक है। इसके अंदर आपको किसी भी तरह का डाइल्यूशन या मिक्सिंग नहीं करना है। इसके अंदर 10% जूस कंटेंट, 0.2 टू 0.3% एसिडिटी, 10% टीएसएस और 70 ppm जो है आपका SO2 रहेगा, ठीक है जी। चलिए सिंथेटिक बीवरेज आपके क्या हो गए, सिंथेटिक बीवरेज जो आपके कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह आते हैं उसके अंदर टीएसएस आपको 70 टू 75% मेंटेन करना होता है। इसमें एडेड फ्रूट्स नहीं होते हैं सिंथेटिक बीवरेज में। एसिडिटी 1% होता है और सिट्रिक एसिड 7.5 ग्राम। ये FSSAI का रेगुलेशन है जो आपको मेंटेन करना है। सॉस जैसे कि आपका टोमेटो केचप या जो भी केचप आप प्रिपेयर कर रहे हो उसमें 25% पल्प, 25% टीएसएस और 70 ppm SO2 की आपकी रिक्वायरमेंट है एज पर FSSAI। पिकल यानी कि जो आप अचार वगैरह बनाते हो, तो ये जो भी आपका अचार वगैरह है इसके अंदर 60% ड्रेन्ड वेट होना चाहिए, यानी कि कम से कम 60% आपका फ्रूट या वेजिटेबल्स ड्राई जो है वो होना चाहिए वेट इसके अंदर। एंड उसके अलावा सोडियम क्लोराइड 12%, एसिडिटी 1.2% और प्रिजर्वेटिव जो है वो 100 ppm ऑफ SO2 रहेगा। चटनी जो पैक्ड चटनियाँ आती हैं उसके अंदर TSS 50%, प्रिजर्वेटिव 100 ppm ऑफ SO2 या 250 ppm ऑफ बेंजोइक एसिड आपको यूज करना होगा, ठीक है बेटा। सो ये आपके कुछ आइटम्स हैं जो स्पेसिफिकली फ्रूट्स से बनती हैं, जिनके लिए FSSAI रेगुलेशन आपको याद रखना है। पीडीएफ इसका टेलीग्राम पे डाल दूंगा, और कोई भी दिक्कत हो कमेंट कर सकते हो, Whatsapp कर सकते हो, नंबर यहाँ पर गिवन है। टेलीग्राम क्या ग्रुप ज्वाइन कर लो, वहां पर भी आप मुझसे बात कर सकते हो, मेल कर सकते हो, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो या कंटेंट अच्छा लग रहा हो कि हाँ ये बंदा बढ़िया कंटेंट देगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट में बता देना कि कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, till then take care and bye.